Namaskar Doston, चले थे हरि भजे वोटन लगे कपास, और इसे कहते हैं सर मुड़ाते ही ओले पड़ना। narendra modi जी ने सोचा था कि महिलाओं के नाम पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार की इतनी ज्यादा भद्द पिट चुकी है तो उस भद्द को बराबर महिला आरक्षण बिल से कर लिया जाएगा। विशेष सत्र बुला लिया, महिला आरक्षण बिल पास हो गया, महिला आरक्षण बिल पास कर दिया गया। लेकिन यह महिला आरक्षण बिल प्रधानमंत्री narendra modi के लिए और भारतीय जनता पार्टी की सरकार के लिए बिल्कुल उल्टा पड़ गया है, पासा उल्टा हो गया है, गेम बदल चुका है, गेम बिगड़ चुका है और rahul gandhi ने इसके भीतर खेल कर दिया है। पासा कैसे उल्टा पड़ा, जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो को और बताते हैं आपको। आप उमा भारती का नाम जानते होंगे, मेरे पीछे देखिए ये हैं उमा भारती, ये भारतीय जनता पार्टी की फायर ब्रांड नेता है उमा भारती। बिल पास हो चुका है, दो वोट विपक्ष में पड़े हैं इस बिल के और चार सौ चौवन वोट जो है पक्ष में पड़े हैं और इसके, इस, इसी के साथ ये बिल पास हो गया। ये जो दो वोट विरोध में पड़े हैं ये असदुद्दीन ओवैसी की party A I M I M के वोट हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर रखा कि हम जी महिला आरक्षण बिल के साथ में नहीं है, मुसलमानों के हक और हुकूक की बात उसमें नहीं की गई है, ऐसा कहना है ओवैसी, ओवैसी का। लेकिन अभी बात ओवैसी की नहीं होगी, अभी बात होगी कि प्रधानमंत्री narendra modi के खिलाफ या उनका पासा कैसे उल्टा पड़ गया है, कैसे भारतीय जनता पार्टी का ये दांव फेल होता हुआ नजर आया है महिलाओं के मामले में, कैसे अपनी इमेज सरकार नहीं बचा पाई है। देखिए उमा भारती ने बगावत कर दी है। ये बिल पास होते ही लोकसभा में जैसे ये बिल पास हुआ, बिल पास होते ही उमा भारती ने, भारतीय जनता पार्टी की नेता है, उन्होंने बगावत की है। क्या कहा देखिए, उमा भारती, ये रही उमा भारती, कहती मंदिर आंदोलन में अपने इनका नाम बहुत भयंकर तरीके से सुना होगा और बहुत फायर ब्रांड नेता है। कहती हैं मैं महिला आरक्षण बिल का स्वागत करती हूं, लेकिन इसमें ओबीसी श्रेणी की महिलाओं को विशेष स्थान नहीं दिया गया, मैं इसका विरोध करूंगी और ओबीसी महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिए, दिए जाएं, दिए जाएंगे का आंदोलन करूंगी। लिखने में कुछ मिस्टेक हुई है, लिखा है कि आंदोलन करूंगी, ये कहना है उमा भारती का। उमा भारती कह रही हैं मैं इस बिल का विरोध करूंगी, महिला आरक्षण बिल जो narendra modi जी ने पास कराया है इसका विरोध इनकी ही पार्टी के भीतर से, narendra modi पार्टी, narendra modi की पार्टी के भीतर से ही शुरू हो गया है। आंदोलन करने तक की चेतावनियां उमा भारती दे रही हैं कि मैं आंदोलन करूंगी। अब आगे देखिए कि rahul gandhi ने कैसे खेल किया है, rahul gandhi ने कैसे narendra modi के इस पासे को उल्टा कर दिया है, कैसे बड़ा खेल किया है। आप संसद के भीतर चलेंगे और आपको समझाएंगे। जल्दी से संसद के भीतर हम एंटर करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट ये है कि आज जैसे ही महिला आरक्षण बिल पर RAHUL GANDHI बोलने के लिए आए, अपनी राय रखने के लिए आए, तो RAHUL GANDHI ने पूरा गेम ही बदल दिया, पूरा पासा ही बदल दिया, पूरा खेल ही बदल दिया दोस्तों। सारा खेल पलट गया है। और वो सारा खेल जो शुरू हुआ था उमा भारती के इस लफ्ज ओबीसी, ओबीसी से, और इसी के नाम पर पूरा खेल पलट चुका है। हुआ यह कि RAHUL GANDHI जैसे ही संसद के भीतर आए, RAHUL GANDHI ने ओबीसी की बात करते हुए दोस्तों ये कह दिया कि narendra modi जी की सरकार में जो सचिव हैं नब्बे, नब्बे सचिवों में सिर्फ तीन ही सचिव ओबीसी क्यों हैं और महिला आरक्षण में ओबीसी समाज को अलग से आरक्षण क्यों नहीं दिया गया। जैसे ही RAHUL GANDHI ने यह कहा कि narendra modi के नब्बे सचिव हैं और उन नब्बे सचिवों में सिर्फ और सिर्फ केवल मात्र तीन सचिव ओबीसी हैं, ऐसा कैसे हो सकता है जब narendra modi पिछले नौ साल से ये बात कर रहे हैं, ओबीसी की बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि मैं खुद ओबीसी समाज से हूं, जब ये कह रहे हैं कि ओबीसीओ का मसीहा हूं मैं, जब ओबीसी समाज इतना बड़ा है, जब साठ प्रतिशत के आसपास ओबीसी है, तब ऐसा कैसे हो सकता है कि देश को चलाने वाले सचिवों में, नब्बे सचिवों में सिर्फ और सिर्फ तीन, मात्र तीन ओबीसी समाज से हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? RAHUL GANDHI ने क्या कहा है आपको सुनना चाहिए। एक एक करके आपको बताऊंगा। एक चीज ये भी है, ध्यान दिला दूं, एक चीज ये भी है कि RAHUL GANDHI जब बोल रहे थे तो कैसे उनको रोका गया, कैसे उनको नसीहतें दी गई, कैसे उनके साथ पक्षपात हो रहा था, यह भी आपको इसी वीडियो में हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे। और कैसे अमित शाह को बोलने दिया गया, अमित शाह के साथ कैसे स्पीकर ने पक्षपात किया, वो भी हम आपको बताएंगे। अभी ओबीसी के मामले पर RAHUL GANDHI जो ने जो कहा है उसको आपको बतौर दर्शक देखना चाहिए, सुनना चाहिए और समझना चाहिए, क्योंकि ये आपके फायदे की बात है।
सवाल पूछा कि ये जो सत्तर सेक्रेटरी हैं, सॉरी नब्बे सेक्रेटरी हैं, ये जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं, जो बजट को चलाते हैं, इनमें से ओबीसी कितने हैं? narendra modi जी प्रधानमंत्री हैं, ओबीसी के लिए काम करते हैं। मैंने यह सवाल पूछा, मैं आपको जवाब देना चाहता हूं। हिंदुस्तान के सेक्रेटरीज नब्बे में से सिर्फ तीन ओबीसी से हैं। और सुनिए, और सुनिए, और सुनिए, नहीं घबराइए मत, डरो मत। और सुनिए, ये जो ये जो सेक्रेटरीज हैं जो ओबीसी कम्युनिटी से हैं, ये हिंदुस्तान के सिर्फ पांच परसेंट।
RAHUL GANDHI ने बताया कि 90 में सिर्फ 3 ओबीसी समाज से सेक्रेटरी हैं, यानी सचिव हैं, सिर्फ 3 सचिव। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद आगे क्या होता है, क्या क्या होता है। राहुल जब डरो मत यहां पर कह रहे हैं, तो डरो मत कहने के बाद क्या हुआ वो भी आपको सुनना चाहिए। ये RAHUL GANDHI का डरो मत आप देखिए।
मतलब ये जो है, ये जो है, ये ओबीसी की बात नहीं सुनना चाहते, ओबीसी की बात नहीं सुनना।
यहां देखिएगा, जब RAHUL GANDHI वो लिस्ट दिखाते हैं कि 90 में 3 जो है वो सिर्फ 3 ओबीसी समाज के हैं, तो तुरंत कैमरा जो है आ जाता है स्पीकर के ऊपर। देखते जाइएगा, ये स्पीकर के ऊपर कैमरा आ चुका है।
ओबीसी की बात नहीं सुनना चाहते,
कांग्रेस कह रही है आप ओबीसी की बात नहीं सुनना चाहते,
आप ओबीसी के खिलाफ हैं, ओबीसी के खिलाफ हैं, आप ओबीसी के अधिकार के बारे में नहीं सुनना चाहते, ओबीसी के बारे में नहीं सुनना चाहते,
नो प्लीज,
स्पीकर को देखते रहिएगा,
ओबीसी के प्रति न्याय नहीं चाहते, ओबीसी के प्रति न्याय नहीं होना चाहिए।
एक मिनट, एक मिनट,
ये ये
इंटरेस्टिंग है, देखते रहिए, देखते रहिए, देखते रहिए। स्पीकर जो है शांत करा है, RAHUL GANDHI को अभी बिठा रहे हैं कि RAHUL GANDHI से कह रहे हैं आप बैठ जाइए।
ये ये जो है
मैं माननीय सदस्य से आग्रह करूंगा, एक मिनट, एक मिनट,
भाषण देखिएगा कि डरो मत, डरो मत मत कहो, ये संसद है, ये बोलेंगे अभी। ये
माननीय सदस्य मैं आग्रह करूंगा, एक तो ये महिला आरक्षण बिल है और दूसरा सभी माननीय सदस्य समान है, डरो मतो, डरो मतो, ये शब्द इस पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए।
सर,
कहते हैं कि डरो मत, डरो मत नहीं बोलना चाहिए, नसीहत दी RAHUL GANDHI. अब वही डरो मत, डरो मत जब अमित शाह बोलते हैं तब देखिए स्पीकर कुछ नहीं कहते। देखिएगा आप, आप देखिएगा, पार्शियलिटी देखिएगा।
माननीय अध्यक्ष जी,
अब ये RAHUL GANDHI को कह रहे हैं,
जिसको जाना है जाने दो ना, आप क्यों?
डरिए मत, डरिए मत, अरे भाई डरो मत,
नो नो, जिसको जाना है जाने दिया, ऐसे क्यों?
अब देखिए यहां पर स्पीकर कुछ नहीं कह रहे हैं डरो मत, डरो मत को, लेकिन RAHUL GANDHI को ज्ञान दे रहे हैं कि RAHUL GANDHI आप डरो मत, डरो मत मत कहो। क्यों डरो मत, डरो मत मत कहो? क्योंकि डरो मत RAHUL GANDHI इसलिए कह रहे थे क्योंकि मैं अडानी की बात नहीं करूंगा, इसलिए डरो मत, कांपो मत। अब देखिए खेल क्या होता है, वो खेल भी आपको देखना चाहिए। कैमरा नहीं है, ये RAHUL GANDHI के साथ ही कहते हैं कि कैमरा तो हमारी तरफ है ही नहीं, क्योंकि RAHUL GANDHI जब बोल रहे थे तो ज्यादातर टाइम कैमरा जो है वो स्पीकर की तरफ था, चाहे यहां हो, चाहे यहां हो, चाहे यहां हो। अभी देखिए इसको सुनिए,
इसको आप बदलिए।
उनके पीछे के लोग कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि कैमरा नहीं है, कैमरा नहीं है। याद दिला रहे हैं, स्पीकर को याद दिला रहे हैं कि कैमरा नहीं है जी, कैमरा तो स्पीकर जी आपके ऊपर है, कैमरा हमारे ऊपर करिए।
ये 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 आप ये ये आप बदलिए।
ये जो पीछे साथी बैठे हैं RAHUL GANDHI के, ये कह रहे हैं कि पूरा का पूरा भाषण में तो आपको ही दिखाते रहेंगे क्या? दोबारा से देखिएगा और दोबारा से इसको समझिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए,
ये इसको आप बदलिए। ये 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 आप ये ये आप बदलिए।
फिर सुनिएगा, फिर सुनिए।
ये ये जो लिस्ट है ये ओबीसी समाज का बदलिए। ये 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 आप ये ये आप बदलिए। ये ये जो लिस्ट
जब अपोज करते हैं, जब ये अपोज करते हैं कि कैमरा नहीं है सर, कैमरा नहीं है, पूरे भाषण में सिर्फ आप ही को दिखाएंगे क्या सर? क्योंकि RAHUL GANDHI क्यों नहीं दिखा रहे हैं? क्योंकि RAHUL GANDHI यहां पर एक लिस्ट दिखा रहे हैं, ये लिस्ट हाथ में लिए हुए हैं और दिखा रहे हैं कि नब्बे में सिर्फ और सिर्फ तीन ही लोग हैं जो सिर्फ ओबीसी समाज से हैं। तो कहने का मतलब यह है कि narendra modi जी महिला आरक्षण बिल लेकर आए थे, विशेष सत्र में लेकर आए थे, ये समझ कर लेकर आए थे, ये सोच कर लेकर आए थे कि महिलाओं का मसीहा बन जाएंगे, महिला आरक्षण बिल ले आएंगे तो लोगों को कुछ समझ में नहीं आएगा। लेकिन लोग ये बात बहुत जल्दी समझ गए कि narendra modi जो बिल लेकर आ रहे हैं ये बिल लागू होगा ही नहीं। और आज तो संसद के भीतर अमित शाह ने खुद मान लिया कि दो हज़ार उनतीस से पहले ये बिल लागू नहीं होगा। और इस बिल में सबसे बड़ी बात अमित शाह ने आज ये कही कि अभी इस बिल को पास करवा दीजिए, फिर जब आपकी सरकारें आएंगी तो इस बिल के भीतर जो आपको करना है आप कर सकते हैं। किसी भी बिल में इस तरीके की हीला हवाली किसी भी बिल के भीतर नहीं देखी गई है, अमित शाह एंड कंपनी की, अमित शाह की पूरी सरकार की या narendra modi जी की पूरी सरकार की। लेकिन इस बिल के साथ जैसा रवैया दिखाई दे रहा है वैसा रवैया किसी बिल के साथ दिखाई नहीं दिया गया, नहीं दिया है। क्योंकि दो हज़ार उनतीस तक तो सरकार मानती है कि ये बिल नहीं लागू हो पाएगा और दो हज़ार उनतीस के बाद कितने साल लागू नहीं होगा इसका भी कोई जवाब सरकार नहीं देती है। तो महिला आरक्षण बिल पास हो चुका है, मुबारक हो, लेकिन महिला आरक्षण बिल लागू कब होगा इसकी कोई तारीख भारत में नहीं है। दो हज़ार उनतीस की घोषणा तो खुद सरकार करती है। ये महिला आरक्षण बिल ठीक वैसे ही है दोस्तों जैसे आप कोई कार बुक कराइए और उस कार का वेटिंग पीरियड दो साल, ढाई साल, तीन साल, दो हज़ार उनतीस, दो हज़ार बताया जा रहा हो, तो ऐसी कार बुक कराने का आपका क्या फायदा कि जिस कार को आप चला ही ना पाएं, जिस कार में आप बैठ ही ना पाएं। ये बिल ठीक वैसे ही है महिला आरक्षण बिल, जिसके भीतर पिछड़ों का कोई क्राइटेरिया नहीं है, पिछड़ों के लिए कोई अलग से कोटा नहीं है, एससी एसटी के लिए कोई अलग से कोटा नहीं है। महिला आरक्षण बिल को पास कर दिया गया है सिर्फ और सिर्फ चेहरा चमकाने के लिए, महिलाओं के नाम पर जो मोदी सरकार की भद्द पिट चुकी है उस भद्द को बचाने के लिए। तो दोस्तों, आपने देखा कि किस तरीके से ये बिल narendra modi सरकार को उल्टा गले पड़ गया है। ये वीडियो अभी आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं, Facebook पर देख रहे हैं तो फॉलो करिए दोस्तों, और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब के पेज पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अगर आप फॉलो और सब्सक्राइब कर देंगे तो हमारे वीडियोस आपको अगल-बगल दाएं-बाएं कहीं भी जब आप वीडियोस देख रहे होंगे किसी के भी, तो कहीं ना कहीं दिखा-, दिखने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। वीडियो सब्सक्राइब और फॉलो करने का, पेज सब्सक्राइब और फॉलो करने का कोई अलग से खर्च नहीं लगता है, सिर्फ आपको एक उंगली दबानी है। तो प्लीज़ उंगली दबाइए और सच का साथ दीजिए। नमस्कार।